राश्ट्रपती रामनात कोविंद हिमाचिल परदेश के अपने चार दिन के दूरे के सिलसले में शिमला पहुंच गए है शिमला में अन्ना टेल हैली पेट पर राजिपाल राजिंदर विश्वनात आर लेकर ओ मुख्य मंत्री जैरम ठाकूर के अलावा दूसरे गन्मन व्यक्तियों ने उनका स्वागत किया उनकी अगवानी की इसके बाद राश्टपती चोड़ा मैदान स्थित सेसिल होटल चले गए यहां वे चार दिन तक रुकेंगे राश्टपती अपने हिमाचल दोरों के दोरान जो प्रेजिडेंशल डिट्री टैच राबड़ा में आम दोर पर वहां रुकते हैं लेकिन वहां स्टाफ के चार लोग कोवीड पोजिटिव आने के पाद उनके ठहरने का स्थान बदल कर चोड़ा मेदान के पास कर दिया गया है इस करण केनेडी चोंक से लेके बालू गंजवली रोट चोड़ा मेदान से होते हुए जो जाती है और रास पास का कई मार्ग आम जनता के लिए चार दिन के लिए रोख दिये गए हैं उन मार्गों से उनका आना जाना रोख दिया गया है सुरक्षा कारणों के चलते हैं इसी बीच राष्टपती अपने चार दिन के दोरे में शुकरवार को सुबह 11 से 12 बजे तक हिमाचल प्रदेश विदान सबा के स्पेशल शेशन को संबोदित करेंगे विदान सबा के इस पेशल शेशन में पूर्व मुक्य मंत्री शांता कुमार और प्रेम कुमार दूमल समयत 93 पूर्व विदाइकों को भी शामिल होने का नियोता दिया गया है इसके अलावा केंदरी मंत्री अनुराग ठाकर समयत हिमाचल से 5 सांसदों को जो रजज सबावा लोकसबा के सबसे हैं और 7 पूर्व सांसदों को भी शामिल होने का नियोता दिया गया है यह special session हिमाचल के रजजत्व के 50 साल पूरे होने पर गोल्डन जूबली के उप्रक्ष में करवाया जा रहा है हलागी कोल्डन जूबली जो है वो जनवरी में हो गी थी लेकिन कोवीट के चलते यह special session अब स्तमبر में करवाया जा रहा है इसके बाद उसी दिन शाम को राज़ेपाल ने उनके सम्मान में रात को आठ बजे बेंक्विट का आयोजन किया है और उससे पहले साधे साथ बजे वहाँ एक सांस्कृतिक कारेकरम भी किया जाएगा अगले दिन शेनिवार को राष्टपति का कारेकरम है National Academy of Audit and Account में वेलेडिक्टरी फंक्षन एक उसमें यारोज में वेलेडिक्टरी फंक्षन में वो शामिल होंगे 11 से 12 बजे तक के बाद रवीवार को वो सवा 11 बजे अन्ना डेल हैली पैट पहुंचेंगे और चंडीगर से होते हुए उनका एक बच कर 35 मिनट पे राष्टपति बहुन पहुंचने का जो शुडूल के मताब कारेकरम है तो राष्टपति के ये दोड़ी को लेकर कड़ी सुरक्षा जो है इस समय शिमला में कर दी गई है उनके सुरक्षा के चलते चपे चपे पर जो है यहां वहां पुलिस तैनात कर दी गई है और यहां उनके कारेकरम है वहां खास निगरानी रखी जा रही है